Hello everyone, so welcome back to a new video. So आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि ग्रेफाइट पेंसिल के मदद से हम लोग एक हाइपर रियलिस्टिक आई कैसे बना सकते हैं। सो, अगर आप एक बिगनर हो या फिर आपको एकदम बेसिक ड्राइंग आती है, सो ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगा। आप इससे सीख सकते हो कि एक हाइपर realistic drawing कैसे कर सकते हैं। सो बेसिक जो मेन पॉइंट्स है वो लाइट्स एंड शेडो का होता है। तो एक हाइपर रियलिस्टिक आई बनाने में कहाँ पर लाइट, कहाँ पर शेडो, कहाँ पर हमें डेप्थ दिखाना है, वो मैं सारा कुछ और जो भी सारा कुछ ट्रिक्स या जो भी टिप्स मैं यूज़ करता हूँ वो मैं सब कुछ आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो में पूरा बने रहना, वीडियो को एंड तक देखना, कोई भी पार्ट स्किप मत करना, वरना कोई भी पॉइंट या फिर कोई भी टिप अगर मिस हो गया तो फिर शायद आपको वो रिजल्ट ना मिल पाए। तो अगर आप एक बेसिक आई का आउटलाइन अगर बना सकते हो, सो आप एक हाइपर realistic drawing भी, आप स्केच भी बना सकते हो। सो पूरा ये वीडियो देखना, ये वीडियो थोड़ा सा लंबा रखने का मैं कोशिश करूंगा, थोड़ा सा रियल टाइम रखने की कोशिश करूंगा। कहीं कहीं पर मैं फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा वीडियो को, जहां पर मुझे लगेगा कि जो मेथड या फिर जो प्रोसेस रिपीट हो रहा है वहां पर मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा, वरना मैं कोशिश करूंगा कि रियल टाइम में रखूँ, तो उससे आपको बेनिफिट मिलेगा। तो अगर आपको सीखना है कि एक हाइपर रियलिस्टिक आई कैसे बनाते हैं तो वीडियो को कंप्लीट देखना, एंड तक देखो। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एक बेल आइकन आ रहा होगा उसको दबा दो। तो अब हम लोग बिना कोई टाइम वेस्ट के चलो वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले I am pasting a masking tape just for हमारा पेपर हिले ना। सबसे पहले आप आउटलाइन ड्रॉ कर लो using a very light pencil. आप मैकेनिकल पेंसिल का यूज़ कर सकते हो zero point five M M का, या फिर आप एच बी पेंसिल का यूज़ कर सकते हो। अब जो हमारा आईबॉल का सबसे सेंटर वाला पोर्शन है वो हम सबसे डार्क करेंगे बाकी पोर्शन के हिसाब से। Then हमें जो ये दो पार्ट्स दिख रहे हैं हमें यहाँ पर हाईलाइट छोड़ना है, तो वहाँ पर हम पेपर को वाइट ही रहने देंगे। Then यहाँ पर मैंने एक ड्रॉप बनाया जिससे कि एक रियलिस्टिक लुक मिलेगा। तो हमें इस जगह पे, इस जगह पे एंड इस जगह पे थोड़ी सी हाईलाइट्स देनी होगी, तो वहाँ पर हम कोशिश करेंगे कि हमारा पेपर वाइट ही रहे। Then हमारा आईबॉल का जो आउटर पोर्शन है वहाँ पर हमें एकदम लाइट पेंसिल को यूज़ करके बेस लेयर डालनी है। तो यहाँ पर मैं बी शेड पेंसिल का यूज़ करके एक बेस लेयर दे रहा हूँ। आप बेस लेयर करने के लिए मैकेनिकल पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हो, बट कोशिश करो कि आपका बेस लेयर एकदम लाइट हो।
अब मैं एक सॉफ्ट हेयर ब्रश, ये एक मेकअप ब्रश है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ बेस लेयर को ब्लेंड करने के लिए। यूजिंग अ ब्रश जब आप ब्लेंड करते हो तो आपको एक बहुत ही स्मूथ टेक्सचर मिल जाता है। जैसा कि आप देख रहे हो, मैं हल्का सा प्रेशर अप्लाई करके पूरे एरिया को अच्छी तरह से ब्लेंड कर रहा हूँ। आपको भी ठीक हल्का प्रेशर अप्लाई करके पूरे एरिया को अच्छी तरह से ब्लेंड करना है। अब मैं टू बी पेंसिल का यूज़ करके थोड़ा सा डार्क शेड देने का कोशिश करूँगा जो आउटर एरियाज़ है वहाँ पर। जैसा कि आप देख सकते हो, मैं यहाँ पर डार्कर शेड पेंसिल का यूज़ करके एक आउटलाइन बना रहा हूँ, क्योंकि हमें कोशिश करनी है कि जब हम डार्क शेड डालें तो वो हमारा उस लाइन से बाहर ना निकले एंड जो हमारा आई का वाइट वाला पोर्शन है उसको गंदा ना कर दे। अब हम लोग धीरे धीरे शेड करना स्टार्ट करेंगे। अब मैं यहाँ पर थ्री नंबर का ब्लेंडिंग टूल यूज़ करके इस पोर्शन को ब्लेंड करूँगा। अगर आपके पास ब्लेंडिंग टूल अवेलेबल नहीं है तो आप जो कॉटन ईयर बड आता है आप उसको यूज़ कर सकते हो। आपका जो ब्लेंडिंग वाला पार्ट है उसको आपको ध्यान रखना है कि आप पूरी अच्छी तरह से ब्लेंड करो, पेंसिल का एक भी स्ट्रोक्स दिखना नहीं चाहिए, वरना वो एक रियलिस्टिक आई का लुक नहीं मिलेगा। मैंने जो हाइलाइट्स वाले पोर्शन आप लोगों को बताए थे, आप ध्यान रखना कि उस पर आपका पेंसिल या ब्लेंडिंग टूल ना चढ़े। जैसा कि आप देख रहे हो, अब मैं फोर बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ और मैं वो सेम चीज़ कर रहा हूँ जो मैं टू बी पेंसिल से कर रहा था, बट अब फ़र्क ये है कि मैं एक लेयर और ऊपर चला गया। जैसे कि मैंने पहले एक लाइट शेड पेंसिल का यूज़ किया, फिर मैंने एक टू बी पेंसिल का यूज़ किया, then अब मैं फोर बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ। जितने भी डार्कर एरियाज़ है हमें वहाँ पर एकदम ही डायरेक्ट पेंसिल, डार्क पेंसिल का यूज़ करके हमें डार्क नहीं करना है। हमें एकदम से सिक्स बी और ना ही एट बी का यूज़ करना है, इसीलिए हम हमेशा लेयर वाइज लेयर में मूव करेंगे।
अगेन मैं यहाँ पर ब्लेंड कर रहा हूँ ब्लेंडिंग टूल को यूज़ करके। अब मैं एट बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ जो एकदम डार्क एरियाज़ है, जैसे कि सेंटर पार्ट या फिर जो आई बॉल का टॉप वाला पार्ट सब है वहाँ पर करने के लिए।
आपको ध्यान रखना है कि जो हाइलाइट्स के लिए पार्ट हमने छोड़े हैं उसके ऊपर आपको पेंसिल नहीं चलानी है। आपका जो सारा एफर्ट है आपको उसको मेनली आई बॉल पर ही लगाना है, because अगर आपका आई बॉल रियलिस्टिक बन गया then आपका पूरा आई रियल दिखेगा। यहाँ पर मैं मोनो ज़ीरो इरेजर का यूज़ करके आई बॉल्स में थोड़ा सा हाईलाइट देने का कोशिश करूँगा, स्ट्रेट स्ट्रेट लाइंस बनाऊँगा। अब मैं टू बी पेंसिल का यूज़ करके जो गैप्स है जो हम हाईलाइट्स के बीच में छूटा था हम उस पर स्ट्रोक्स बनाएंगे। आप देख सकते हो थोड़ा सा लाइट्स एंड शेडो की मदद से हमारा जो आई बॉल है वो रियल दिखने लग गया है। तो आपको इसी तरह से स्टेप्स फॉलो करने हैं आई बॉल बनाने के लिए, अगर आपको एक रियलिस्टिक आई बनाना है तो। अब हम लोगों का जो आई बॉल का जो आउटर एरियाज़ है उसे हमें ब्लेंड करना है। यहाँ पर मैं इलेक्ट्रिकल इरेजर का यूज़ करके जो हमारा हाईलाइट्स पोर्शन था उसे हम अच्छे से इरेज कर ले रहे हैं। आप यहाँ पर एक नॉर्मल इरेजर का भी यूज़ कर सकते हो।
अब हमारा ड्राइंग का जो ये वाला एरिया है हमें इसे भी एकदम हल्की पेंसिल को यूज़ करके शेड करना है। तो यहाँ पर मैं बी पेंसिल का यूज़ करके शेड कर रहा हूँ। अब मैं फोर नंबर का ब्लेंडिंग टूल यूज़ करके इस पोर्शन को ब्लेंड करूँगा। अब जिस एरिया में हमारा स्केच अननेसेसरी डार्क हो गया है उस एरिया को हम इरेजर से इरेज कर लेंगे। अब मैं एक लाइट पेंसिल का यूज़ करके जो आइज़ में वेन्स होता है हम उसे बनाने की कोशिश करेंगे, एकदम हल्का प्रेशर अप्लाई करके। अब कॉर्नर्स को डार्क करने के लिए मैं यहाँ पर फोर बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ। अब मैं टू बी पेंसिल का यूज़ करके एक दो नर्व्स को थोड़ा सा ज़्यादा हाईलाइट करूँगा, उससे हमें एक रियलिस्टिक लुक मिलेगा।
अब मैं एट बी पेंसिल का यूज़ करके जो आई का अपर पोर्शन रहता है मैं उसको बना रहा हूँ। जो ये ऊपर का डार्क एरिया है हमें उसे आई से अटैच करना है, तो हम जो अपना आई का कॉर्नर है उसको भी थोड़ा सा डार्क कर रहे हैं एट बी पेंसिल का यूज़ करके, और अब हम उसे ब्लेंड करेंगे तो उससे एक दोनों को अटैच लुक मिलेगा। अब मैं टू बी पेंसिल का यूज़ करके जो ये वाला पोर्शन है यहाँ पर मैं शेड डाल रहा हूँ। Then हम इस पोर्शन को भी ब्लेंडर का यूज़ करके एकदम अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। अब मैं एक लाइट पेंसिल को पे डार्क प्रेशर अप्लाई करके यहाँ पर आउटलाइन बना रहा हूँ।
हमारे आउटलाइन के अराउंड थोड़ा सा डेप्थ दिखाने के लिए हम एक डार्क शेड पेंसिल का यूज़ करके वहाँ पर शेड करेंगे। हम इस पोर्शन को भी अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। जब हमारा आईज़ ओपन एंड क्लोज होता है तो एक तरह का टेक्सचर बन जाता है हमारा आई के अबव वाले पोर्शन पे, तो उस टेक्सचर को हम इरेजर की मदद से दिखाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर मैं एट बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ।
हमें इस पोर्शन में हाईलाइट चाहिए तो हम यहाँ पर इरेजर से इरेज कर लेंगे। हमने आई के नीचे जितना डार्क शेड दिया है हमें उससे ज़्यादा डार्क शेड ये ड्रॉप के नीचे देना है, इसीलिए हम यहाँ पर एक डार्क शेड पेंसिल का यूज़ करेंगे।
यहाँ पर आप देख सकते हो मैं एक नॉर्मल इरेज़र यूज़ करके हाइलाइट्स निकाल रहा हूँ। सो आपके पास कैसा भी इरेज़र हो आप उससे हाइलाइट्स निकाल सकते हो। डिफरेंट इरेज़र से कोई उतना खास फ़र्क नहीं पड़ता, जो मेन सबसे मैटर करता है वो है आपका स्किल्स।
Then हमारा जो ड्रॉप में हाईलाइट वाला पार्ट होगा हम उसे छोड़ के बाकी जगह को शेड करेंगे अगर हमें उसे बाकी जगह से ज़्यादा वाइट दिखाना है। अब हम लोग यहाँ पर ड्रॉप का शेडो दिखाने के लिए एक डार्क शेड पेंसिल का यूज़ कर रहे हैं। अब सेम यहाँ पर स्किन में टेक्सचर देने के लिए मैं शार्प इरेजर को यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ।
आइज़ में यहाँ पर डेप्थ दिखाने के लिए हमने एक डार्क पेंसिल से पहले शेड किया था, अब हम उसे ब्लेंड करेंगे।
अब जो हमें आई लैशेज बनाने हैं तो हमें अपने एट बी या सिक्स बी पेंसिल को एकदम शार्प करके एकदम हल्का प्रेशर अप्लाई करके हमें उससे हेयर्स बनाना है, एकदम पतला पतला। हमारा जो आई का साइड पार्ट है वहाँ पर शॉर्ट हेयर्स होंगे एंड then हमारा जो आई का सेंटर वाला पार्ट, मतलब जो टॉप पार्ट है, जो बॉटम मोस्ट पार्ट होगा, वहाँ पर हमें बड़े बड़े आई लैशेज बनाने होंगे। आप लोग देख सकते हो मैं पेंसिल को किस डायरेक्शन में मूव कर रहा हूँ और कैसे मूव कर रहा हूँ। आप लोगों को सेम उसी डायरेक्शन में पेंसिल को मूव करना है। आप लोगों को स्लोली स्लोली एक एक हेयर को आपको अच्छी तरह से एकदम फाइन पेंसिल का यूज़ करके आपको बनाना है। अगर आपको लग रहा है कि आपका अगर वो थिक बन रहा है तो आप अपने पेंसिल को अगेन शार्प करो एंड अगेन उससे बनाओ। अब नीचे वाला आई लैशेज को भी हमें सेम मेथड को यूज़ करके बनानी है।
अब हम ब्लेंडिंग टूल का यूज़ करके जो ये वाला हमारा पोर्शन है इसे हम ब्लेंड कर देंगे। उससे होगा क्या कि जो हमारा आई लैशेस है वो आई से अटैच दिखेगा एंड थोड़ा सा शेडो वाला इफेक्ट आ जाएगा। अब जो हमारे लास्ट के कुछ हाइलाइट्स बच गए हैं जो जिससे हमें स्किन का टेक्सचर दिखाना है या फिर जो बेसिक हाइलाइट्स हैं वो हम इरेजर से इरेज करके निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हो थोड़ा सा ब्लेंडिंग टूल एंड कुछ पेंसिल का यूज़ करके हमने एक हाइपर रियलिस्टिक आई का ड्राइंग बना लिया है। सो आपको यही कुछ मेथड्स को फॉलो करना है अगर आपको एक हाइपर रियलिस्टिक आई चाहिए तो। अब एक लास्ट स्टेप, हम एक लाइट पेंसिल का यूज़ करके अपने आई के सराउंडिंग को शेड करेंगे। उससे हमें एक डेप्थ एंड एक शेडो, एक स्किन का टेक्सचर मिल जाएगा। एंड then उसको हम एक टिश्यू पेपर या फिर एक मोटी पेपर ब्लेंडिंग स्टम्प से हम ब्लेंड कर देंगे। अब अपने बचे कुचे हाइलाइट्स को हम एक इरेज़र की हेल्प से हम इरेज कर लेंगे।
अब हमारा स्केच एक हाइपर रियलिस्टिक आई कंप्लीट हो चुका है। सो होप आपको ये वीडियो यूज़फुल रहा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी टिप्स चाहिए हो या फिर कहीं पर कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो या फिर आप मेरे को मेरे Instagram हैंडल पे मैसेज कर सकते हो।
सो होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, आप लोगों के लिए यूजफुल रहा होगा। अगर ज़रा सा भी हेल्प मिला या फिर आपको वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर अपने दोस्तों में शेयर कर दोगे तो और भी अच्छा बात है। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वो बेल आइकन दबा दो, और मैं आगे ही ऐसे वीडियो लेके आने वाला हूँ जो थोड़ा सा रियल टाइम हो एंड beginners में थोड़ा सा बेस्ड हो। सो हम लोग अगली वीडियो के साथ जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।